सबी भाईयों को राम राम भाईयों आज जानते हैं कि एक बलब को हम 440 वोल्ट मतलब डवल फेस से कैसे जला सकते हैं कई मेरे किसान भाईयों के खेत में है जो अर्थिंग नहीं होती है और वहां रोसनी के लिए बलब लगाना होता है लेकिन अर्थिंग ना होने के कारण बलब जल नहीं पाता है तो हम एक बलब को है जो किस तरह है जो 440 वोल्ट मतलब डवल फेस में बिना न्यूट्रल के जला सकते हैं तो यहाँ पर देखे हमने मल्टी मीटर में बिजली जब नाप रहे हैं तो 400 के करीव मतलब इसमें डवल फेस अगर इसमें हम बलब लगाते हैं तो हमारा बलब तुरंत है जो खराब हो जाएगा तो उसके लिए हमें इस तरह का एक और होल्डर लेना है और बलब लेना है और इस बलब का एक तार और जो हमने एक और होल्डर लिया है इसका एक तार आपस में है जो जोड़ देना है तो अब हमारे पास दो तार बचा हुआ है इस होल्डर का एक तार बचा है इसका ये सिरा है और इस holder का भी एक तार का ये सिरा है अब हम इन दोनों तार को है जो 440 वोल्ट सप्लाई देंगे तो यह देखी अब हम इसे लगाते हैं तो यहां पर देखिन हमारे दोनों बल्ब है जो जल गए हैं डबल फेस से 440 वोल्ट से इस तरह लगाने से हमारे बल्ब है जो कभी खराब नहीं होंगे और इस तरह अगर आपके खेत में भी न्यूटल नहीं आ रहा है तो आप डबल फेस में है जो बल्ब जला सकते हैं लेकिन इसके लिए ये सर्त है कि आपके दो दोनों बल्ब हैं ये सेम बाट के होने चाहिए जैसे डबल ये 100 वाट का ये भी 100 वाट का है अगर ये 60 वाट का रहेगा और ये 100 वाट का रहेगा तो हुमारा 60 वाला ज्यादा जलेगा और 100 वाला कम जलेगा